हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं और जॉब सर्च कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे द्वारा जितनी भी सरकारी, प्राइवेट या फिर अदर डिपार्टमेंट की vacancy के नोटिफिकेशन जैसे ही जारी होते हैं, आप लोगों के लिए वीडियो समय पर बना दिया जाता है। तीन सैनिक स्कूल आवासीय विद्यालय जो कि हैं, इनसे शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किए गए हैं, जिसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की vacancy है। कुछ पोस्ट PERMANENT हैं और बाकी जो पोस्ट हैं CONTRACTUAL बेस पर रहेंगी। सैलरी तो तीनों ही स्कूलों में अलग-अलग रहने वाली है और इसमें गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र तीन राज्यों की vacancy है, लेकिन इसमें किसी भी राज्य के कैंडिडेट जो हैं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं तीनों ही स्कूलों के बारे में। सारी information जो है इसी वीडियो में आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। ध्यान से जो है आप लोगों को देखना है और नोटिफिकेशन पूरा पढ़ें। अगर आप आवेदन करना चाहेंगे, आप लोगों को लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ जो कि राजस्थान में है, यहाँ से vacancy है। ये पूरा जो है नोटिफिकेशन है, इसमें 4 अक्टूबर जो है लास्ट डेट है, ठीक है। 28 सितंबर से लेकर 4 अक्टूबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। दूसरा नोटिफिकेशन सैनिक स्कूल सतारा महाराष्ट्र से है और ये जो है पूरा इसका नोटिफिकेशन 6 पेजेस का है। अभी हम एक एक करके जो है सभी को कवर करने वाले हैं। थर्ड जो vacancy है तो ये गुजरात राज्य की है, सैनिक स्कूल बालाचड़ी, और इसका जो नोटिफिकेशन है वो इस तरीके से है, ठीक है, जामनगर गुजरात से। अब एक एक करके तीनों ही देख लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। एज, क्वालिफिकेशन, वेतन तो सभी में अलग-अलग ही रहता है। केंद्रीय विद्यालय में, अ, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो vacancy आती है तो उनमें तो सैलरी जो है समान रहती है, चाहे आप किसी भी राज्य में अप्लाई करें, लेकिन सैनिक स्कूल में कहीं पर सैलरी आप लोगों को काफ़ी अच्छी मिलेगी देखने को और कहीं पर कम। ये आवासीय विद्यालय है तो आप लोगों को आवास की सुविधा और खाने की सुविधा भी जो है सैनिक स्कूल में रहती है टीचर्स के लिए। सैनिक स्कूल बालाचड़ी जामनगर गुजरात में है और यहाँ पर क्वार्टर मास्टर की जो vacancy है तो आप देख लें क्वार्टर मास्टर के लिए, क्योंकि ये रेगुलर बेसिस पर vacancy जारी की गई है, बिल्कुल PERMANENT vacancy है। 21 से 50 वर्ष इसमें उम्र है और ये ओबीसी कैटेगरी के लिए रिजर्व इन्होंने कहा है। अब कितनी इसमें vacancy है? एक vacancy, ठीक है। पे लेवल जो है लेवल 5 के अकॉर्डिंग रहेगा, तो देख लें जो भी कै-, अ, ओबीसी के कैंडिडेट हैं अगर यहाँ आवेदन करना चाहते हैं, कर सकते हैं अगर, तो 29,200 से लेकर 92,300 तक सैलरी रहेगी क्वार्टर मास्टर की। क्वालिफिकेशन जो है इसमें ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपकी आर्ट्स या कॉमर्स से और 5 साल का आपका अनुभव हो। यूडीसी स्टोर, अ, क्वार्टर मास्टर या एक्स सर्विसमैन जो हैं तो उनको प्रेफरेंस देंगे।
ठीक है, ये देख लें। मैथ्स मैनेजर की जो VACANCY है ये भी बिल्कुल PERMANENT है, रेगुलर बेस पर है। 21 से 50 वर्ष इसमें उम्र है और कोई भी कैटेगरी के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि you are unreserved category के लिए है ये, यानी कि किसी भी कैटेगरी के लिए रिजर्व नहीं है, तो कोई भी आवेदन कर सकते हैं। एक VACANCY है, इसमें भी सैलरी जो है आपकी 29,200 से लेकर 92,300 तक है। क्वालिफिकेशन जो है मैट्रिकुलेशन मांग रहे हैं या फिर इसके इक्विवेलेंट 5 साल का अनुभव आपका होना चाहिए, ठीक है। और डिज़ायरेबल में है कोई भी डिप्लोमा डिग्री, बाकी जो है केवल 5 साल के अनुभव के साथ में आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी में VACANCY है गुजराती सब्जेक्ट की, 21 से 35 वर्ष उम्र रखी गई है और ये ओबीसी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। सैलरीज में 44,900 पर मंथ और भोजन की सुविधा, रहने की सुविधा, ये तो मैंने आपको बता ही दी। क्वालिफिकेशन जो है इसमें ग्रेजुएशन में आपने गुजराती एक मेन सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा हो तीनों साल, बीएड होनी चाहिए, ctet या फिर किसी भी राज्य का टेट जो है क्वालिफाई किया हो आपने पेपर 2, ठीक है। अब कहीं पर तो केवल ctet ही जो है सैनिक स्कूल में मांगते हैं, बट यहाँ पर जो है एस टेट, स्टेट टेट भी जो है इन्होंने एलिजिबल कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, इंग्लिश की VACANCY है एक, 21 से 35 वर्ष उम्र है, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए सैलरी वही है टीजीटी के टीचर्स के लिए, और क्वालिफिकेशन भी वही है कि ग्रेजुएशन में आपने ये सब्जेक्ट पढ़ा हो तीनों साल, बीएड और ctet या S TET paper 2। Nursing sister की एक VACANCY है, ये contractual बेसिस पर है। ये जो टीजीटी की VACANCY थी ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही है। नर्सिंग में डिप्लोमा डिग्री और 5 साल का अनुभव इसमें मांग रहे हैं नर्सिंग सिस्टर में। काउंसलर के लिए आपके पास काउंसलिंग में डिप्लोमा होना चाहिए, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन साइकोलॉजी में, या post graduate in child development में, या ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में diploma in career guidance and counselling, ठीक है। इसमें सैलरी जो है कम है 25,000, बाकी आवास और भोजन की सुविधा इसमें रहेगी। वार्ड बॉय की VACANCY है, 3 मेल की है और एक फीमेल की है। 18 से 50 उम्र है, 20,000 सैलरी देंगे और केवल मैट्रिकुलेशन, ठीक है, और इंग्लिश आपकी होनी चाहिए। इसमें आवेदन कैसे करेंगे तो ये पूरा जो है एड्रेस रहेगा to the principal Sainik school Balachadi Jamnagar 361230, ठीक। 21 दिन के अंदर जो है आप अप्लाई कर देंगे। डिमांड ड्राफ्ट आपका इसमें बनेगा 400 रुपये का, सभी कैटेगरी का है ये, क्योंकि इसमें कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा है कि केवल जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। किसी भी कैटेगरी के आप 400 रुपये का जो है डिमांड ड्राफ्ट या बैंक ड्राफ्ट आपका बनेगा प्रिंसिपल सैनिक स्कूल बालाचड़ी के नाम से, जो कि कहाँ है, जामनगर गुजरात में, ठीक है। और 30 रुपये का जो है स्टैम्प।
ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। सिलेक्शन कैसे होगा तो इसमें इन्होंने कहा है जिन कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड करेंगे तो उनको सिलेक्शन प्रोसेस के लिए लेटर भेजा जाएगा। ठीक है, बस इतना ही लिखा है इसमें। नेक्स्ट देख लेते हैं सैनिक स्कूल सतारा, और ये महाराष्ट्र में है। यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों को ये जो रेड लाइन है इसी में दिखेगा vacancies for the post of laboratory assistant physics और बाकी जो है आगे TGT, Hindi, Marathi, music teacher, counsellor, ये बाकी सारी चीज़ें इसे हम यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पर टीजीटी मराठी की VACANCY है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए thirty eight thousand per month salary है, एज 21 से लेकर 35 है, ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और ctet या फिर आपके राज्य का टेट। टीजीटी हिंदी की VACANCY है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी की है। वार्ड बॉय की VACANCY है दो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, 25,000 सैलरी है इसमें, 18 से 50 वर्ष उम्र है। म्यूजिक टीचर की VACANCY है, ये सभी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, 25,000 सैलरी है इसमें। ठीक है, तो म्यूजिक में जो है आपके पास बैचलर डिग्री या फिर, अ, जो यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो आप देख सकते हैं। अप्लाई करेंगे तो पूरा विज्ञापन अच्छे से पढ़ लेंगे, लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा। क्वार्टर मास्टर की VACANCY है एक अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, बीए या बीकॉम 5 साल अनुभव भी होना चाहिए, 28,000 सैलरी है, 18 से 50 इसमें उम्र है। काउंसलर की VACANCY है, इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट साइकोलॉजी में 50% मार्क्स के साथ में, या फिर post graduate child development 50% marks के साथ में, या फिर ग्रेजुएट या post graduate diploma career guidance and counselling में, ये भी 50% मार्क्स के साथ में, या फिर किसी ने मास्टर डिग्री सोशल वर्क में किया, M S W, M Phil, P H D, ठीक है, सब्जेक्ट जो है साइकोलॉजी ही रहेगा, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट या post, uh, graduate diploma in clinical psychology वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी 35,000 देंगे पर मंथ और 18 से 50 वर्ष उम्र है इसमें। नर्सिंग असिस्टेंट की जो VACANCY है एक अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, नर्सिंग डिप्लोमा या डिग्री, 5 साल का अनुभव, एक्स सर्विसमैन है अगर, 18,000 सैलरी है, 18 से 50 साल तक उम्र के कैंडिडेट। ठीक है, तो नर्सिंग असिस्टेंट के लिए 5 साल का अनुभव होना चाहिए और अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं of medical assistant trade with at least 5 year service after training. कैसे अप्लाई करना है तो इसमें भी जो है आप लोगों को ये एड्रेस है, ये उस पूरे एड्रेस को एनवलप के ऊपर लिख लेंगे, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी, साथ में अगर बैंक, अ, डिमांड ड्राफ्ट इसमें केवल 100 रुपये का ही लग रहा है। जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए, एससी एसटी कैटेगरी के लिए कोई फीस नहीं है, कोई फीस नहीं है। ठीक है, ध्यान दें, तो अलग-अलग प्रोसेस हैं सभी स्कूल के। इसमें केवल 100 रुपये है फीस। लास्ट डेट जो है वो 5 अक्टूबर है।
यहाँ पर इन्होंने बताया है कि एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम सैनिक स्कूल सतारा महाराष्ट्र यहीं पर ही होगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म है। एप्लीकेशन फॉर्म तो आपको जो भी नोटिफिकेशन है उसके नीचे मिल ही जाएगा, ठीक है। जैसे कि हमने सैनिक स्कूल जामनगर गुजरात का देखा था, तो इसमें भी यहीं पर ही है, नीचे नीचे आप देख लेंगे, ठीक है। अब तीसरा हम देख लेते हैं सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़। तो इसमें भी जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन के नीचे आपको रिक्रूटमेंट ये दिखेगा, नहीं तो आप लोगों को यहाँ पर होम पेज पर ही जो है जैसे कि wait for supply for electronic item, इसमें थोड़ा वेट करेंगे, यहाँ पर आगे देखें रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट, ठीक है, इस पर क्लिक कर लेंगे तो जो भी VACANCY आई है वो सब आपको नजर आ जाएगी। यहाँ पर देखें सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ भीलवाड़ा रोड चित्तौड़गढ़ राजस्थान, 28 सितंबर से 4 अक्टूबर न्यूज़पेपर में पब्लिश हो चुका है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। टीजीटी मैथमेटिक्स की VACANCY है एससी कैटेगरी के लिए, ठीक है, तो कैटेगरी ज़रूर देखें। इसमें जो है काफ़ी अच्छी सैलरी है, 63,758, ये टीजीटी टीचर्स के लिए है। ग्रेजुएशन मैथ में बीएड ctet पेपर 2, 21 से 35 वर्ष इसमें उम्र है, ठीक है। टीजीटी हिंदी ओबीसी कैटेगरी के लिए है। काउंसलर के लिए भी जो है इन्होंने 63,758 प्लस एकोमोडेशन प्लस फूड, ठीक है। तो काउंसलर के लिए जो है देख लें, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहेंगे तो इसमें ग्रेजुएशन में भी अगर आपके पास साइकोलॉजी है, केवल साइकोलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पर आपने पढ़ी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या फिर पोस्ट ग्रेजुएट हैं साइकोलॉजी में तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर post graduate in child development में है, या ग्रेजुएट या post graduate with diploma in career guidance and counselling में तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर की VACANCY है, ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, 35,000 इसमें सैलरी रहेगी, 21 से 35 वर्ष एक VACANCY है। म्यूजिक टीचर की VACANCY है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, 35,000 इसमें सैलरी है। म्यूजिक में अगर आप ग्रेजुएट हैं और हायर सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी में आपने डिग्री डिप्लोमा म्यूजिक में किया होना चाहिए। लैब असिस्टेंट की VACANCY है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, सैलरी इसमें कम है, 25,000। रहने की सुविधा ये देंगे ही। तो लैब असिस्टेंट के लिए तो केवल ट्वेल्थ के साथ में एक साल का diploma computer hardware and networking में फ्रॉम आईटीआई या फिर गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से अगर आपने किया है तो। उसके बाद देखें मैट्रॉन की VACANCY है, फीमेल कैंडिडेट अनरिजर्व कैटेगरी की अप्लाई कर सकती हैं, 18 से 50 वर्ष उम्र है, वीपीएड वाली अप्लाई कर पाएंगी, या फिर बीएससी फिजिकल एजुकेशन से किया है और हेल्थ एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स साथ में एक साल का VPEd diploma, working experience in किसी भी आवासीय विद्यालय से किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Bachelor of physical education VPEd और 4 साल का डिग्री कोर्स या 3 साल का ग्रेजुएशन के साथ में 1 साल का वीपीएड डिप्लोमा, सैलरी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, रहना खाना फ्री है। नर्सिंग सिस्टर फीमेल की VACANCY है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इसमें सैलरी है। नर्सिंग में डिप्लोमा डिग्री होना चाहिए, इसमें अनुभव मांग रहे हैं पाँच साल का अनुभव। इसमें एक्स सर्विसमैन भी जो है अप्लाई कर सकती हैं। हॉर्स राइडर राइडिंग की VACANCY है, तो इसमें टेंथ के साथ में ही जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए पाँच साल का। इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इसमें सैलरी है, अठारह से पचास वर्ष है। जितनी भी VACANCY आई है चित्तौड़गढ़ राजस्थान से, तो इसमें अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, यानी कोई भी कैटेगरी के अप्लाई कर सकते हैं जब अनरिजर्व यानी कि रिजर्वेशन नहीं है। इसमें जो है वॉक इन इंटरव्यू के लिए डिसाइड की गई है डेट। जितनी भी VACANCY है ये सब कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है इसके अंदर चित्तौड़गढ़ राजस्थान में सब में एक एक VACANCY है। बाईस अक्टूबर को इंटरव्यू रहेगा। Maths, Hindi, counsellor, art and craft teacher, music teacher, बस lab assistant, PTI, nursing sister, horse riding instructor, इन सब का जो है ट्वेंटी फोर अक्टूबर को रहेगा इंटरव्यू। ठीक है, समय आप देख लें सात बजे। अब कैसे जो अप्लाई करना है ये आप देख लें, तो प्योरली CONTRACTUAL बेसिस पर ही है। अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म नीचे दिया हुआ है, पूरा भर लेंगे उसे अच्छे तरीके से, और ये सभी फ़ोटोकॉपी लगा लेंगे। बर्थ सर्टिफिकेट यानी टेंथ की मार्कशीट, आधार कार्ड, अगर एक्स सर्विसमैन है तो डिस्चार्ज बुक, कास्ट सर्टिफिकेट, इसमें तो S C S T O B C अपना कास्ट का जो है फ़ायदा लेने के लिए जो है लगा सकते हैं। बाकी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए सभी VACANCY है इसके अंदर। मैरिज सर्टिफिकेट और अपने जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट हैं इन सब की फ़ोटोकॉपी लगानी है आपको। इसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिमांड ड्राफ्ट है, तो सोच समझ कर जो है फॉर्म अप्लाई करिएगा। और इंटरव्यू के लिए बुलाएँगे, लेकिन इन्होंने लिखा है रिक्रूटमेंट प्रोसीजर बाद में बता दिया है। पहले तो इन्होंने इंटरव्यू की डेट बता दी है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसके बाद जो है ये रिटर्न भी लेंगे, इन्होंने लिख दिया है रिटर्न भी लेंगे। इन्होंने इंटरव्यू की डेट पहले बता दी है। तो रिटर्न टेस्ट में आपको क्या पूछेंगे, जीके, इंग्लिश, मैथ्स और आपका सब्जेक्ट। ठीक है, ये आप देख लेंगे। पोस्ट वाइज जो है अलग अलग दिया हुआ है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको लास्ट में मिल जाएगा। अब सैलरी काफ़ी अच्छी है। चित्तौड़गढ़ राजस्थान से यहाँ तो प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही VACANCY आई है और सतारा से भी जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही VACANCY आई है। गुजरात से जो VACANCY आई है तो इसमें कुछ पोस्ट जो कि PERMANENT हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ में, पे लेवल 5 के अकॉर्डिंग क्वार्टर मास्टर की है, मैथ्स मैनेजर की है। अगर इन पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल आप अप्लाई करें। और अगर आपका कोई भी जो है रिलेटिव या फिर फ्रेंड्स जो उन्होंने ग्रेजुएशन की हुई है, जिनको 5 साल का अनुभव है क्वार्टर मास्टर का या फिर मैनेजर का, ठीक है, तो उनको भी बताएँ। चलिए, तीनों का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.